माने सभापती जी, जैवीम, महामहिम राष्टपर जी के अभीबासन पर धन्यवाद प्रस्था पर बोलने को आपने मुझे अउसर दिया, इसके लिए मैं आपका अभारी हूँ सभापती मोदे, सरव पर्थम में बहुजन समाज में जन्में, सभी संतो गुरुव महान पुर्शों को नमन करता हूँ जिन मैं मातमा जोती बाफूले, डॉक्टर बावा साब अम्बेटकर मानेवर काशी राम साब को मैं याद भी करता हूँ आज के दिन पर साथ साथ नगीना की महान जनता, और भी मारमी और हमारी पर्टी आजाथ समाज पर्टी काशी राम के साथियों का भी धन्यवाद करता हूँ इसके बाद, अपने कुल गुरु, जगद गुरु, सद्गु, रवधाज जी महराज को भी मैं नमन करता हूँ जन्हों दुनिया को लगबग 600 साल पहले, बेगबपुरा शहर के रूप में दुनिया का सबसे महाल लोक्तांत्रिक दर्शन दिया अध्यक्स मोदे, माने सभापती जी, 14 अगर्ट 1947 को ये देश अंग्रेजों के अधीन था 15 अगर्ट 1947 को हम लोग आजाद हुए, 16 अगर्ट 1947 को देश आजादी में था लेकिन धन दर्ती राजपार्ट में बटवारा नहीं हुआ, जो साधन संसाधन थे उनमें बटवारा सही रूप सना होने कारण, एक बहुत बड़ी अबादी सुधाव से बंचित और सम्मान से बंचित रह गई, उनको सम्मान देने के लिए और अंतिम व्यक्ति तक सुधाय पहुँचे, इसके लिए लोकतंत्र की व्यवस्ता हुई, लेकिन आजादी के 70 साल बाद भी हम कहां खड़े हैं, इस पर चिये चिंता का विशह है, मैं मानता हूँ कि समाजिक न भी बाशन पर बात रख रही ती तो उन्होंने सहरी और ग्रामिंट, शेत्रों के विकास की बात कही, और ये भी कहा कि दुनिया में सबसे उत्तम शेर हमारे याँ बने, लेकिन मानने सभापती जी, 70% आबादी तो गाओं में निवास करती है, तो गाओं की आबादी के वा भी सी, और मुस्लिम और अन्य धार्मिक लब संके के उनके साथ भी मानने सभापती जी, जातीकत और धार्मिक जो है, सोशन किया जा रहा है, इसलिए मेरी मांग भी ये कि पुरानी पेंशन को भी अधिक जी बाहल किया जाए, जो करंचारी देश की सेवा में लगे हैं, उन इससे छिपेवे नहीं हैं, ये गलत है, ये बंद होना चाहिए, सभापती महोदे जी, महामईम राश्पती जी के अभी बाशन में, नीजी छेतरों में, SC, ST, OBC को रिजर्वेशन देने का कोई लेक नहीं हुआ है, जो कि आज चर्चा का विशा है, क्योंकि 98% नहीं हुआ है, वो भी अभी नंगे उन पर भी सोचना पड़ेगा, माने सभापती जी, जिस छेतर से मैं चुनके आऊ नगीना से, वो बहुत पिछड़ा छेतर है, उस छेतर में कोई विशेस आर्थिक पैकेज नहीं दिया गया, रोजगार की सेवाई नहीं है, नोजवान प्लायन करता है, आई आई टी, आई एम, एम्स, केंद्रे विद्धालियादी, सिक्सा में, और चिकिसा संक्तानों के अस्थापना होनीचे जो की नहीं है, और माने सभापती जी, मानसून से तरह आ गया है, मेरा छेतर बाड़ से बहुत परभावित है, इसलिए मैं आप से प्राचीन वे बादूर रेजिमेंट में से एक शमार रेजिमेंट को पुने बाहर करा जाए, ऐसा भी मेरा आप से आख रहे है, माने सभापती जी, पिछले सारे परधान मंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है, उससे दुगना कर्द हमारे वर्तमान के परधान मंत्री जी ने लिया है, किसान अगर अपना कर्ज माप कराने के लिए जाता है, तो लाटी जेननी पड़ती है, जबकि सरकार ने धन्ना सेटों का 15 लाग करोड रुपय माप किया है, इस ओर हमें ध्यान देना पड़ेगा, हमारी आने वाली पीडियों को एक कर्द चुकाना पड़ थे, वो हमारी लड़ाई सही थी, यह सुप्रिम कोर्ट नहीं माना, और बाद में सरकार नहीं माना, वो मुकद में तुनत वापिस होने चाहिए, माने सभापती जी प्रेस जो है, उस पे भी सिकंजा कसा जा रहा है, जो पत्रकार सरकार खिला बोलता है, नोकरी से हाथ दोन पर अपड़ता है, आँस पे पर त्रह तरहे दोना लगा जा रहे हैं, और विरोध करने वालों को सोचल मीडिया हंडल भी सस्पेंड करा दे जा रहे है, साथ साथ, सभापती जी पेपर लीग की प्रिक्साव के कैंसल होने से देश के देश के नोजवाने का भश्झ से खत् रहे हैं इसलिए मेरा आगर है कि युवाओं के लिए कि प्रिप्या सभापती जी मैं पहली बार बोल रहा हूं आप कहेंगे मैं बैठ जाओंगा मैं आपकी बात मैं सवेदानी मर्यादा को पालन करूंगा वगर हम तो माने सभापती जी सुनी रहें आप बोलिए एक में दने की बेटी का हर से देखा सर और हाथ रस के परिवार को जो वादा कहा ता सरकार ने वो भी पूरा निकिया और महिलाओं में भी अपस्पेशली दलीद पिछड़े और मुस्लिम वर की आदिवासी वर की महिलाओं के साथ आज भी NCRB का डाटा कहता है सर जो जुल्म हो रहा है वो सेन ये नहीं है सर साथ-साथ कोवीड में तैरती है हमने कोवीड पर बहुत सुना सर लासे भी घंगा में हमने देखिये सर और मतूरों का हाल भी हमने देखा है सभापती जी बढ़ समाब कर रहा हूँ नोट बंदी पे छोटे मल्यों दोग की जो कमर टूटी वो भी हमने देखी है सभापती जी सेक्षिनिक संस्थानों विसुद्दैलों में चिकिर्षा संस्थानों में OVCST के योगड़ा ब्यारती को NFS करके जिस्तर निकाला जा रहा लेटल एंट्री करके जिस्तर हमार राष्टे बंद के जारे ये भी हम देख रहे हैं सभापती जी साथ-साथ मेरा ये कहना है सर ये सबका इशू है कि प्राइवेट करमचारी सर और सरकारी भी कई जगापे आठ से ज्यादा घंटों से काम करते हैं और उनको ज़र सर उचित वेतन भी नहीं आठ घंटे की द्यूटी और वेतन विसंक्तर बोटर स्कीम से उनको जो बाहर किया जाए माने हैं सभापती जी एक मिनट चाहिए सभापती जी राष्ट पती जी ने धरम के बारें बात की थी राम मंदिर से पहले हमारे गुरुगर तुकलगाबाद का फैसला है था राष्ट पती जी वो सभापती जी अभी तक दिल्ली में इस्तीत सद्कुर अज़दा जी मारा का गुरुगर नहीं बना साथ साथ सभापती जी अपनी बात को खतम करते वे मैं आप से कहना चाहता हूँ कि जितना ये देश दूत्रों का ऐस रितना हमारा भी है हम मरने के लिए पैदानी हुए जो चाहता हमारी हत्तिया कर देता है मुचह रखने पे, घोड़ी पे, बैटने पे, मत्की चूने पे हमारी Χत्ती रोग क्या बदला है सर सतर साल बाद भी दलित पिछडे मुसल्मानों पर इंसा निरुकूरिये सर मेरा आपसे संजक्षन के साथ ये आग रहे है कि इन घटनाओं को रोका जाए और देश किसी की बपोती नहीं है सविधान से चलता है सर और सविधान से चलेगा सविधान चेटकानी बर्दानी की जाएग सर